नमस्ते जी, वैदिक राष्ट्र में आपका स्वागत है। आज का हमारा विषय है, क्या हम वास्तव में मनुष्य हैं? आज के इस लेख के लेखक हैं वैदिक विद्वान मनमोहन कुमार आर्य देहरादून से। इस तरह के अन्य वैदिक लेखों के लिए, प्रेरणादायक कहानियों के लिए, महापुरुषों के जीवन परिचय के लिए वैदिक राष्ट्र यूट्यूब चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन की घंटी को दबा दें और अपने कीमती सुझाव कमेंट करें। धन्यवाद। आइए आगे बढ़ते हैं, विषय की ओर चलते हैं। हम स्वयं को मनुष्य कहते हैं और मानते हैं। संसार में जहाँ भी दो पैर वाले मनुष्य की आकृति वाले प्राणी जो बुद्धि से युक्त होते हैं, उन्हें मनुष्य कहा जाता है। प्रश्न यह है कि क्या हम वास्तव में मनुष्य हैं? यदि हैं तो कैसे और क्यों? इन प्रश्नों का उत्तर देने से पूर्व ऋषि दयानंद ने मनुष्यों की जो परिभाषा दी है उसको देख लेना और विचार कर लेना प्रासंगिक है। ऋषि दयानंद के अनुसार ईश्वरीय ज्ञान वेद और समस्त वैदिक साहित्य के मर्मज्ञ विद्वान होने सहित एक उच्च कोटि के चिंतक, विचारक, महान लेखक, वक्ता, यथार्थ सत्य और धर्म की एकमेव अद्वितीय विभूति ऋषि दयानंद थे। उन्होंने मनुष्य की परिभाषा सत्यार्थ प्रकाश के साथ प्रकाशित अपने स्वमंतव्य प्रकाश में दी है। मनुष्य और अपनी अन्य मान्यताओं को परिभाषित करने से पूर्व उन्होंने अपने विषय में कुछ घोषणाएँ की हैं। उनका यहाँ उल्लेख करना भी समीचीन है। वह लिखते हैं कि जो वेदादि शास्त्र, सत्यशास्त्र और ब्रह्मा से लेकर जैमिनी मुनि पर्यंत ऐतिहासिक ऋषियों के माने हुए पदार्थ हैं, जिनको मैं मानता हूँ, एक सज्जन महाशयों के सामने प्रकाशित करता हूँ। इन पंक्तियों में ऋषि दयानंद जी ने स्पष्ट किया है कि उनकी सभी मान्यताएँ उनकी निजी कपोल कल्पित न होकर उनसे पूर्व वेदादि सत्य शास्त्रों में वर्णित हैं। इससे अतिरिक्त उनके सभी मान्यताएँ सृष्टि के आदि ऋषि ब्रह्मा से महाभारत काल पर्यंत के जैमिनी मुनि पर्यंत ऋषियों द्वारा भी स्वानुभूत मान्य और स्वीकार्य मान्यताएँ थी। इसके बाद ऋषि दयानंद बताते हैं कि मैं अपना मंतव्य उसी को जानता हूँ जो तीन काल में सबको एक सा मानने योग्य है। मेरा कोई नया कल, नवीन कल्पना और मतांतर चलाने का लेश मात्र भी अभिप्राय नहीं है, किंतु जो सत्य है उसको मानना मनवाना, जो असत्य है उसको छोड़ना छुड़वाना मुझे अभिष्ट है। यदि मैं पक्षपात करता तो आर्यावर्त के प्रचलित मतों में किसी एक का मत आग्रही होता, किंतु जो जो आर्यावर्त या अन्य देशों में अधर्मयुक्त चाल चलन परस्पर व्यवहार हैं उसका स्वीकार और जो अधर्म धर्मयुक्त बातें हैं उनका त्याग नहीं करना चाहता हूँ, क्योंकि ऐसा करना मनुष्य धर्म से बाहर है, अर्थात त्याज्य थे। मनुष्य के विषय में ऋषि दयानंद का क्या मंतव्य और परिभाषा है वह इस प्रकार है। मनुष्य को उसी को कहा जाना चाहिए जो मननशील होकर स्वयं अन्यों के दुख दुख और हानि लाभ को समझे, अन्यायकारी बलवान से भी ना डरे और धर्मात्मा निर्बल से भी डरता रहे। इतना ही नहीं अप किंतु अपने सर्व सामर्थ्य से धर्मात्माओं की, चाहे वे महानाथ हों, निर्बल हों, गुणरहित ही क्यों ना हो, उनकी रक्षा, उन्नति, प्रियाचरण। अधर्मी चाहे चक्रवर्ती, सनाथ, महाबलवान और गुणवान भी हो, तथापि उसका नाश, अवनति, अप्रिय आचरण किया करें। अर्थात जहाँ तक हो सके अन्यायकारियों के बल के हानि और न्यायकारियों के बल की सर्वथा उन्नति किया करें। इस काम में चाहे उस मनुष्य को कितना ही दारुण दुख प्राप्त हो, चाहे प्राण ही क्यों न चले जाएं, परंतु मनुष्य रूप धर्म से पृथक कभी ना होवे। इन पंक्तियों के बाद ऋषि दयानंद ने मनुष्य के गुणों और धर्म विषयक अनेक वचनों को लिखा है, जिनका पालन करने से ही मनुष्य मनुष्य कहलाता है। ऋषि के कथनानुसार मनुष्य वही होता है जो मननशील अर्थात सोच विचार कर निर्णय करता हो, जो उचित हो उसी को करे, अनुचित का त्याग करने वाला हो। दूसरी बात ऋषि कहते हैं कि वह अपनी आत्मा के समान दूसरों के सुख दुख हानि लाभ को भी समझे, उसके ही अनुरूप व्यवहार करे, आचरण करे, जिसे हम इस प्रकार से प्रिय दुख अप्रिय होता है, जिसे सुख प्रिय होता है, उसी प्रकार से हम दूसरों के साथ भी सुख और दुख का ध्यान रखें। जैसे हम दूसरों के सुख चाहते हैं, दूसरों से दुख नहीं चाहते, उसी प्रकार हम भी दूसरों को सुख दें, दुख ना दें। जिस प्रकार हमें हानि अप्रिय होती है, लाभ प्रिय होता है, उसी प्रकार हम दूसरों को लाभ पहुंचाने का प्रयत्न करें। हमारे किसी कार्य और व्यवहार से किसी की कोई हानि ना हो जाए, इसका ध्यान रखना चाहिए। ऐसा हम क्या करते हैं, जो ऐसा करते हैं वह मनुष्य हैं और जो नहीं करते वह मनुष्य की आकृति के प्राणी होकर भी मनुष्य नहीं कहे जा सकते। मनुष्य के अंदर यह एक गुण भी होना चाहिए कि वह अन्यायकारी बलवान मनुष्यों से भी न डरे और धर्मात्मा निर्बल मनुष्यों से भी डरता रहे। यह गुण भी अपवाद स्वरूप ही मनुष्यों में पाया जाता है। अतः इस आधार पर भी सभी मनुष्य मनुष्य सिद्ध नहीं होते। ऋषि दयानंद आगे कहते हैं कि इतना ही नहीं, किंतु अपने सर्व सामर्थ्य से धर्मात्माओं की चाहे वे महा अनाथ निर्बल गुण रहित ही क्यों ना हो, उनकी रक्षा, उन्नति और प्रिय आचरण करें। इसके विपरीत अधर्मी चाहे चक्रवर्ती हो, नाश उसका नाश करें, अवन्नति उससे अप्रिय आचरण किया करें। यह कार्य भी सामान्य मनुष्यों के लिए तो असंभव सा है। अन्य बलवान और उच्च शिक्षित मनुष्य भी इसका पालन आचरण नहीं करते देखे जाते। इस दृष्टि से भी सभी मनुष्य आकृति वाले प्राणी सच्चे मनुष्य सिद्ध नहीं होते। मनुष्य विषयक अपने मंतव्य को समाप्त करते हुए ऋषि दयानंद लिखते हैं कि जहाँ तक संभव हो सके वहाँ तक अन्यायकारियों के बल की हानि और न्यायकारियों के बल की उन्नति किया करें। इस काम में चाहे वह मनुष्य को कितना भी दारुण दुख प्राप्त हो, चाहे उसके प्राण भी चले जाएं, किंतु इस मनुष्य रूपी धर्म से पृथक ना होने पावे। ऋषि के इन शब्दों से पता चलता है कि वह मनुष्य उसी को मानते हैं जो किसी कारण अकारण किसी को दुख ना दे, सबके प्रिय आचरण करे, देश और समाज से असत्य, अज्ञान, अन्याय, अभाव को दूर करने का तन मन धन से प्रयत्न करे। ऐसा करने वाला प्राणी ही मनुष्य कहलाने का अधिकारी होता है। मनुष्य की यह बहुत उच्च कोटि की परिभाषा है। यदि कोई व्यक्ति ऐसा करता है तो वह आदर्श पुरुष और महापुरुष कहा जाता है। देश, समाज और इतिहास में हम देखते हैं कुछ ऐसे लोग को महात्मा, महापुरुष, महामानव बना कहा जाता है, जिनके अंदर मनुष्य के यह आदर्श गुण नहीं पाए जाते, वह जो हैं।
राजनीति में जिनका प्रभुत्व होता है, उनको जो पुरस्कार, विभूषण, सम्मान देना चाहता है, दे देता है। ऐसा लगता है कि वहाँ गुणों और अवगुणों की उपेक्षा कर दी जाती है। हम देखते हैं कि हमारे देश में ऋषि दयानंद, चाणक्य, सरदार पटेल, नेताजी सुभाष चंद्र बोस, शहीद भगत सिंह, राम प्रसाद बिस्मिल, चंद्रशेखर आज़ाद आदि को भी वही सम्मान नहीं मिला जिसके वह अधिकारी थे। मनुष्य की परिभाषा पूरे उतरने वाले मनुष्यों पर विचार करें तो हमें राम, कृष्ण, दयानंद, चाणक्य सहित हमारे सभी प्राचीन मुनि उच्च कोटि के महापुरुष सिद्ध होते हैं। हमें इस परिभाषा को जानना और समझना है। इसके बाद इसमें कही गई बातों को अपने जीवन में चरितार्थ करने का प्रयत्न करना है। हम जितना इस मंतव्य परिभाषा को चरितार्थ कर पाएंगे उतना ही अधिक हमारा उत्थान होगा, कल्याण होगा और देश और समाज का हित होगा। वेद के एक मंत्र में मनुर्भवा शब्द आता है, जिसमें मनुष्य को मनुष्य बनने का कहा गया है। जहाँ भी वेद के अनुसार मनुष्य मानवोचित गुणों को धारण करने और उसका पोषण करने वाले पुरुष को बताया गया है। यदि वेदाध्ययन किया जावे तो संपूर्ण वेदों में मनुष्यों को दिव्य गुणों को धारण करने की प्रेरणा दी गई है। ओम विश्वानि देव सवित दुरितानि परासुवा यद भद्रम तन्नासुवा। इस वेद मंत्र में सभी दुरितों को छोड़ने और सभी भद्र विचारों और आचरणों को धारण करने की प्रार्थना की गई है। यह मंत्र भी मनुष्य को मनुष्य बनने की प्रेरणा दे रहा है। ऋषि दयानंद जी के जीवन में एक घटना आती है जिसमें बताया गया है कि ऋषि दयानंद भ्रमण करते हुए एक बार एक ऐसे स्थान पर पहुंचे जहां एक बालक की बलि दी जा रही थी। उसकी माँ विलाप कर रही थी, कह रही थी कि उसका एक ही बालक है और वह माता विधवा है, उसके बालक को छोड़ दिया जावे जिससे वह जीवित रह सके। ऋषि दयानंद इस दृश्य को देखकर सुनकर द्रवित हो जाते हैं और बलि देने वाले व्यक्तियों के पास जाकर कहते हैं कि बालक को छोड़ दो, उसके स्थान पर उनको बलि चढ़ा दो। ऋषि दयानंद की बात मान ली जाती है। इससे पूर्व कि ऋषि दयानंद की बलि दी जावे, वहाँ मनुष्य बलि के विरोधी हथियारों से युक्त राजा की सेना और शस्त्रास्त्र से युक्त लोग आ जाते हैं। बलि देने वाले व्यक्ति उस स्थान से भाग जाते हैं। हो सकता है कि यह घटना पूर्ण सत्य ना हो, परंतु इसे पढ़कर ऋषि दयानंद का सच्चा स्वरूप विदित होता है। ऋषि दयानंद ने दयानंद नाम धारण ही उनमें दया के गुण की प्रचुरता के कारण किया था। यह घटना उनके उस गुण को प्रदर्शित करने के साथ साथ एक सच्चे मनुष्य के कर्तव्य पर भी प्रकाश डालती है। यदि वह घटना सत्य है तो यह घटना ही ऋषि दयानंद को एक संसार का महानतम महामानव सिद्ध करने के लिए पर्याप्त है, ऐसा हम अनुभव करते हैं। हम मनुष्य हैं या नहीं, इस पर सबने विचार करना है। अलग अलग हमारे विचार हो सकते हैं, परंतु हमें लगता है कि महर्षि दयानंद ने जो अपना मंतव्य दिया है वह वेदों का, वह ईश्वर का कहा हुआ मंतव्य है, वह वेदों के अनुकूल है। वह मंतव्य ऋषि के जीवन में सत्य चरितार्थ होता है। इसी के साथ इस लेख को हम विराम देते हैं। ओम। आज के इस लेख के लेखक हैं वैदिक विद्वान मनमोहन कुमार आर्य। इस तरह के अन्य वैदिक लेखों के लिए, प्रेरणादायक कहानियों के लिए, महापुरुषों के जीवन परिचय के लिए वैदिक राष्ट्र यूट्यूब चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन की घंटी को दबा दें और अपने कीमती सुझाव कमेंट करें। धन्यवाद।